Hello friends, welcome to aliscience. हम स्टडी कर रहे थे prani jagat animal kingdom के बारे में। आज हम स्टडी करने वाले हैं संघ कॉर्डेटा क्या होता है। तो देखो, सबसे पहले तो वही है, इसका नाम ऐसे क्यों पड़ा है। तो देखिए, संघ कॉर्डेटा में जो कॉर्ड वर्ड है उसका मतलब होता है रस्सी, रज्जु, और एटा का मतलब होता है धारण करना, टू बियर, यानी रस्सी रज्जु को धारण करने वाले। रस्सी रज्जु का मतलब हो गया कि रस्सी जैसी संरचना होती है उसको धारण करने वाले। अब रज्जु कौन सी है, उसका नाम होता है पृष्ठ रज्जु या नोटोकॉर्ड। ठीक है, तो देखिए इनके पृष्ठ भाग में क्या होता है, पृष्ठ भाग के अंदर इनमें एक संरचना पाई जाती है जिसका नाम होता है पृष्ठ रज्जु। ठीक है, पृष्ठ रज्जु इनके अंदर पाई जाती है या नोटोकॉर्ड इसके अंदर पाई जाती है। और नोटोकॉर्ड जिनमें होती है उन नोटोकॉर्ड जिनमें होती है उनको हम क्या बोल देते हैं, कॉर्डेटा कह देते हैं। कंप्लीट है। अब क्वेश्चन बन गया कि ये नोटोकॉर्ड क्या है, पृष्ठ रज्जु क्या है। तो देखो, अपनी जो रीढ़ की हड्डी है ना, ये पहले बनने जो स्टार्टिंग में यानी भ्रूणीय अवस्था में स्टार्टिंग में क्या होती है, एक पतली लंबी रस्सी जैसी संरचना रहती है, फिर आगे चलकर ये रीढ़ की हड्डी में कन्वर्ट हो जाती है। यानी हम कह सकते हैं कि जो पृष्ठ रज्जु है ना, ये ये हमारे कंकाल का एक भाग है, कंकाल का भाग होता है, स्केलेटन जो होता है उसका पार्ट है ये। ठीक है, एक तरह की हड्डी है ये। आगे चलकर ये कशेरुकदंड यानी जो अपनी रीढ़ की हड्डी है बैकबोन में चेंज हो जाएगी। कंप्लीट है, तो वो इनके अंदर पाई जाती है। पहली विशेषता इनकी ये होती है, और वो भी कौन से भाग में होती है, पृष्ठ भाग के अंदर पाई जाती है। दूसरी इनकी विशेषता होती है, इनके अंदर तंत्रिका रज्जु होती है, पृष्ठीय तंत्रिका रज्जु होती है, और वो भी कैसी होती है, खोखली होती है, खोखली नाल के अंदर प्रेजेंट होती है। ठीक है, जिसको हम बोलते हैं होलोकेनाल। ठीक है, उनके अंदर ये प्रेजेंट होती है। अब ये क्या है, जैसे अपनी रीढ़ की हड्डी है ना, रीढ़ की हड्डी के बीच में तंत्रिका रज्जु भरी रहती है, जिसको हम बोलते हैं मेरू रज्जु, मेरू रज्जु जिसका नाम होता है। ठीक है, मेरू रज्जु या स्पाइनल कॉर्ड कहते हैं, रीढ़ की हड्डी को नहीं कहते, याद रखना मेरू रज्जु। हमारी जो रीढ़ की हड्डी है उसके बीच में एक होल रहता है, खाली जगह है पूरी, शुरू से लेकर लास्ट तक, यानी हमारे कमर से लेकर अपने जो कुल्हे तक ये फैली रहती है। इस तरह रीढ़ की हड्डी छोटी छोटी हड्डियों से मिलकर बनी है, और इनके बीच में क्या होता है, खाली जगह होती है और उसके अंदर लिक्विड सा भरा रहता है। ठीक है, यानी हम बोलेंगे अर्ध ठोस पदार्थ भरा है, सेमी सॉलिड पदार्थ भरा है, और उसका नाम होता है तंत्रिका रज्जु। और तंत्रिका रज्जु तो हमने पढ़ा था कि एनेलिडा में भी है, आर्थ्रोपोडा में भी है, मोलस्का में, सब में तंत्रिका रज्जु है। तो फिर इसमें और इसमें डिफरेंस क्या है, तो इसमें ये डिफरेंस है कि जितने भी पढ़ा था ना हमने, वो सब तंत्रिका रज्जु इनके अधर भाग में पाई जाती है, उनके इस साइड में पाई जाती है। लेकिन हमारे अंदर जो कॉर्डेटा होते हैं जितने भी है उनमें पीछे की तरफ यानी पृष्ठ भाग के अंदर पाई जाती है रीढ़, जैसे अपनी रीढ़ की हड्डी उनके बीच में है तो पृष्ठ भाग में होती है, इन और सभी में क्या होती है, अधर भाग में होती है। तो ये पृष्ठीय तंत्रिका रज्जु का पाया जाना उनकी एक विशेषता है।
तीसरी मेन विशेषता क्या होती है, उनमें ग्रसनीय क्लोम दरारें होती है, जिसको हम बोल देते हैं गिल्स क्लेफ्ट्स या स्लिट्स कहते हैं, इनका दूसरा नाम हो जाएगा स्लिट्स, ठीक है। तो गिल्स स्लिट्स होते हैं, क्लोम दरारें पाई जाती है यहाँ पर इस तरह, और जिनके द्वारा वो शोषण का कार्य करते हैं, ठीक है। अगर ये जलीय जंतु है तो ये जीवन पर्यंत बनी रहती है, लेकिन स्थलीय अगर हमारी बात कर रहे हैं ना तो ये भ्रूणीय अवस्था में, यानी जो गर्भाशय के अंदर जब हम थे तो उस समय हमारे अंदर ये दरारें थी, उसके बाद में ये चेंज हो गई किसके अंदर, हमारे जो अंतःकरण होता है, इनर ईयर है, उसमें चेंज हो गई है, ये परिवर्तित हो गई। स्टार्टिंग में ये थी जब हम भ्रूणीय अवस्था में थे, क्योंकि आपको पता है कि जो भ्रूण होता है ये तर, तरल में डूबा रहता है, द्रव में डूबा रहता है। तो अब उसको श्वसन के किसके द्वारा होता है, ग्रसनीय क्लोम दरारों के द्वारा होता है, गिल स्लिट्स के द्वारा होता है उनमें। उसके बाद में जैसे वयस्क हो गए यानी जन्म हो गए, उसके बाद में ये चेंज हो जाते हैं अन्य रूप के अंदर, कंप्लीट है। लेकिन मछलियों में इनमें जीवन पर्यंत बना रहता है, जलीय जीवों के अंदर। एक और विशेषता है ये है, पहले हम इसका हृदय के बाद में देखेंगे। इनमें जो पश्च गुदीय पूंछ पाई जाती है, यानी यहाँ पर इनमें क्या होती है, पूंछ पाई जाती है, जिसका नाम हो जाएगा, यहीं से लिख लेते हैं, पश्च गुदीय पूंछ ये रही, ठीक है। ये पश्च गोदीय पूंछ इनके अंदर पाई जाती है, जिसको हम बोल देते हैं पोस्ट एनाल टेल होती है यहाँ पर पीछे की साइड में, ठीक है। और जो मैंने रेड कलर से जो दिखाया है ना, ये क्या है, ये तंत्रिका रज्जु है, तंत्रिका रज्जु है, यानी बोल देते हैं ये नर्व कॉर्ड है, जो आगे चल के चेंज हो जाती है मेरु रज्जु के अंदर, यानी स्पाइनल कॉर्ड में चेंज हो जाती है हमारे अंदर, कंप्लीट है। एक और इनकी विशेषता है कि इनमें हृदय तो पाया जाता है, लेकिन हृदय कहाँ पर होता है, हर अधर तल में होता है, यानी हृदय इस साइड में होता है। बाकी जितने भी हम पढ़ रहे थे इससे पहले, जैसे आर्थोपोडा, उसमें भी हृदय था, एनेलिडा है उसमें भी हृदय था, ठीक है, उन सभी के अंदर हृदय था, तो वो किस साइड में था, वो पृष्ठ साइड के अंदर था, वो अदर साइड में नहीं है। जैसे मैं इस तरह खड़ा हूँ, अपना हृदय आगे की साइड में, पीछे की साइड में नहीं है, पृष्ठ साइड में नहीं है, अदर साइड में है, डोर्सल साइड में नहीं है, वेंट्रल साइड के अंदर है। तो इनमें हृदय होता है, ये अधर तल में पाया जाता है, डोर्सल सरफेस में होता है कॉर्डेटा के अंदर। इनके अलावा इनमें जो रक्त का प्रवाह होता है ना, वो इस तरह होता है, आगे से पीछे की साइड में इस तरह रक्त का प्रवाह होता है, पोस्टेरियर से इंटीरियर इनमें ब्लड फ्लो होता है। बाकी इससे पहले जितने भी पढ़े थे ना, जैसे तिल तिलचट्टा जो होता है, कॉकरोच जो होता है, उसके बारे में हम जानेंगे। तो कॉकरोच में क्या होता है, रक्त है ना वो पीछे से आगे की ओर बढ़ता है, ठीक है। वो हम आपको जब तिल चट्टा पढ़ेंगे, कॉकरोच की स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, तब आपको डिटेल से बताएंगे। तो उन सभी में पीछे से आगे की ओर ब्लड फ्लो होता है, इनमें आगे से पीछे की ओर ब्लड फ्लो होता है, ये याद रखना है। इनके अलावा इनमें विशेषता है कि इनमें यकृत निवाहिका तंत्र होता है, यानी हम बोल देते हैं हेपेटिक पोर्टल सिस्टम होता है। ये सिस्टम क्या काम करता है, इनमें क्या होता है कि जो अपनी आहार नाल है, जैसे अपना एग्जाम्पल ले लेते हैं, अपनी जो आहार नाल है, छोटी आंत बड़ी आंत, जिसको एलिमेंट्री केनाल कहते हैं, ठीक है, वहाँ से जब भोजन का अवशोषण होता है तो वो जाता है हमारी रुधिर वाहिनी में, यानी सीरा के अंदर जाता है, वेन्स के अंदर जाएगा। और ये वेन्स क्या करती है, इसको हृदय में नहीं लेके जाएगी, ये लेके जाती है हमारे लीवर के अंदर, हमारे यकृत के अंदर लेके जाएगी, लीवर में लेके जाती है। और फिर यहाँ से फिर ये आगे चलकर शरीर के अन्य भागों में सप्लाई हो जाता है, हृदय में सप्लाई हो जाएगा। तो इस तंत्र को हम बोलते हैं यकृत निवाहिका तंत्र, हेपेटिक पोर्टल सिस्टम। और ये केवल पाया जाता है कि इनमें कॉर्डेटा के अंदर ही होता है। जो नॉन कॉर्डेटा अभी तक जितने भी पढ़े हैं हमने, सिलेंट्रेटा, पोरीफेरा से लेकर इकाइनोडर्मेटा और हेमिकॉर्डेटा तक, वो सब उनमें ये नहीं पाया जाएगा। कंप्लीट है, ओके। तो ये इनके मेन करेक्टर्स होते हैं कॉर्डेटा के। बाकी सब हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ज़्यादा डिटेल हम इसके बारे में देखेंगे नहीं। जितने भी होते हम जितने भी है, ट्रिप्लोब्लास्टिक है, द्विपार्श्व सममित है यानी बायलेटरल सिमेट्री है, यूसिलोमेट है। यूसिलोमेट में भी कौन से होते हैं, एंटेरोसिलोमेट होते हैं, एंटेरोसिलोमेट, ठीक है। तो एंटेरोसिलोमेट होते हैं। परिसंचरण तंत्र कैसा होता है, बंद प्रकार का होता है, हीमोग्लोबिन उसमें प्रेजेंट रहेगा। ड्यूटेरोस्टोमिया होते हैं, यानी हम क्या बोल देंगे, गुदा का निर्माण पहले होता है, एनस है ये ब्लास्टोपोर से बनेगा, पहले एनस बनेगा, मुख बाद में बनता है। तो इस प्रकार ये जो सामान्य लक्षण हो गए कॉर्डेटा के, ठीक है। एक बार रिपीट कर देते हैं जल्दी से। तो देखिए सबसे पहली विशेषता है, सबसे मुख्य विशेषता है, इनमें पृष्ठ रज्जु नोटोकॉर्ड पाई जाती है। देखो पृष्ठ रज्जु और तंत्रिका रज्जु में अंतर ये है, पृष्ठ रज्जु हड्डी का भाग है, बोन का भाग है, लेकिन तंत्रिका रज्जु है ये हमारे तंत्रिका का भाग है, ठीक है, तंत्रिका का भाग है, हमारे जो नर्व होती है उनका पार्ट है। कंप्लीट है। तो ये दोनों अंतर है इनके अंदर, ठीक है। और पृष्ठ रज्जु आगे चलकर हमारे अंदर चेंज हो जाएगी रीढ़ की हड्डी के अंदर, और तंत्रिका रज्जु चेंज हो जाती है स्पाइनल कॉर्ड मेरु रज्जु में हमारे को कहलाएगी। कंप्लीट है। तो ये सब भाग है। इनके अलावा क्या होती है, कलोम दरारें पाई जाती है, जिंदगी की किसी न किसी अवस्था में प्रेजेंट होती है। अगर हमारी बात करें तो ये भ्रूणीय अवस्था में थी, जब हम गर्भाशय में थे तब थी। नेक्स्ट क्या होता है, हृदय हमारा स्थित होता है कहाँ पर, अधर तल में, पीछे की साइड में नहीं होता, आगे की साइड में अधर तल में स्थित होता है, वेंट्रल साइड में होता है, डोर्सल में नहीं होता। उसके बाद में पश्च गुदीय पूंछ। अब क्वेश्चन बन गया सर हमारे अंदर पूंछ तो होती ही नहीं है, फिर तो पूंछ है ना ये जीवन की किसी न किसी अवस्था में उपस्थित होती है। हमारे अंदर ये भ्रूणीय अवस्था में थी, उसके बाद में धीरे धीरे विलुप्त हो जाती है, ठीक है। तो भ्रूणीय अवस्था में थी, वयस्क में ये विलुप्त हो जाती है और कुछ में वयस्क में बनी रहती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे छिपकली हो गई, मेंढक के अंदर तो नहीं, उसमें विलुप्त हो गई, लेकिन मेंढक का जो टेडपोल होता है ना, लार्वा, उसमें पूंछ होती है, ठीक है। रक्त होता है, ये क्या होता है, रक्त है ये आगे से पीछे की ओर बहता है, इंटीरियर पार्ट से पोस्टीरियर में बहेगा इसके अंदर। इनमें यकृत निवाहिका तंत्र होता है, हेपेटिक पोर्टल सिस्टम होगा, और ये सब चीज़ें हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, इनके बारे में ज़्यादा डिटेल आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है। इंपॉर्टेंट चीज़ ये थी, कंप्लीट है, ओके। तो ये था जो कॉर्डेटा उनके सामान्य लक्षण। अब हम जान लेते हैं कि कॉर्डेटा को कौन कौन से समूह में विभक्त कर सकते हैं, हम उनका क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं।
ओके, अब हम जो संघ कॉर्डेटा है, Phylum chordata, उनका क्लासिफिकेशन पढ़ लेते हैं। तो देखिए जो संघ कॉर्डेटा है, Phylum chordata है, उनको दो समूह में बांटा गया। ध्यान रखना है समूह है ये। हम क्या करते हैं, फाइलम को क्लास में बांटते हैं, लेकिन क्लास हम बहुत ज़्यादा दूर पढ़ेंगे। यहाँ पर जाकर हम जो मैंने रेड में लास्ट के अंदर दिखाया ना, वो क्लास है। तो इनके बीच में हम अलग अलग ग्रुप बनाते हैं। तो इनको क्या किया गया है, कॉर्डेटा को दो समूह में, दो ग्रुप में बांटा गया है। पहले का नाम है एक्रेनिएटा और दूसरे का नाम होता है क्रेनिएटा। ठीक है, अब ये नाम किससे बना है, ये एक नाम होता है कपाल, हमारे अंदर खोपड़ी जिसको हम कहते हैं, हड्डी, स्कल जो होती है, ठीक है, इसका नाम होता है क्रेनियम। इस हड्डी का नाम होता है क्रेनियम। कपाल की जो हड्डी होती है, खोपड़ी की जो स्कल जिसको कहते हैं, स्कल बोन, उसको कहते हैं हम क्रेनियम। तो क्रेनियम अगर प्रेजेंट है तब तो बोल देंगे क्रेनिएटा, ठीक है, और नहीं प्रेजेंट है तो ए क्रेनिएटा। ए का मतलब यहाँ पर हो गया अब्सेंट, ठीक है, इनके अंदर कपाल है ये नहीं पाया जाता। एटा मतलब धारण करने वाला, क्रेनिया का मतलब होता है क्रेनियम, कंप्लीट है। तो कपाल पाया जा रहा है तब तो बोल देंगे क्रेनिएटा, और नहीं पाया जा रहा है तो ए क्रेनिएटा। तो ए क्रेनिएटा पहले आएगा क्योंकि कपाल का पाया जाना ये विकसित चीज़ों के बारे में, और जो विकास ज़्यादा होता है उनको हम बाद में रखेंगे, और जो अल्प विकसित होते हैं उनको पहले रखते हैं। लेस डेवलप है उनको पहले, और जो डेवलप होते हैं उनको बाद में रखेंगे। अब जो एक्रेनिएटा है उसके अंदर हम क्या करते हैं, दो संघ में इसको डिवाइड कर देते हैं, उपसंघ में, संघ में नहीं, उपसंघ में डिवाइड करते हैं, और उनका नाम होता है यूरोकॉर्डेटा और सेफेलोकॉर्डेटा। यूरोकॉर्डेटा उपसंघ और सेफेलोकॉर्डेटा उपसंघ। अभी इनके बारे में ज़्यादा जानने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि हम इनके बारे में डिटेल से पढ़ने वाले हैं। एक फर्दर वीडियो बनेगा, अलग से वीडियो बनेगा जिसमें आपको बता दिया जाएगा कि यूरोकॉर्डेटा क्या होता है और सेफेलोकॉर्डेटा क्या होता है। यूरोकॉर्डेटा है, इसके अंदर तीन वर्ग आते हैं, ठीक है, तीन क्लास आती है यूरोकॉर्डेटा के अंदर, ठीक है, और उनका नाम है लार्वेशिया, दूसरा है हमारे पास थेलेशिया, और तीसरा है एसिडिएसिया। एसिडिएसिया। तो तीन वर्ग आएंगे यूरोकॉर्डेटा के अंदर। सेफेलोकॉर्डेटा है उसमें केवल एक ही वर्ग होता है, एक ही क्लास इसके अंदर प्रेजेंट है, और उसका नाम है लेप्टोकार्डी। लेप्टोकार्डी। अब नाम क्वेश्चन बन गया सर, इनके नाम ऐसे कैसे पड़े हैं, इनको याद कैसे करें? तो अभी आपको ज़्यादा याद रखने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि हम इन सभी ग्रुप्स को अलग अलग डिटेल से स्टडी करेंगे। आपको अभी तक याद रखना है तो केवल क्रेनिएटा, एक क्रेनिएटा और क्रेनिएटा याद रखना है, कंप्लीट है। एक क्रेनिएटा को हमने क्या किया, दो उपसंघ में बांट दिया है, यूरोकॉर्डेटा और सेफेलोकॉर्डेटा। हम अब स्टडी करते हैं कि एक क्रेनिएटा क्या होते हैं, यानी जिनमें इस खोपड़ी की हड्डी है, स्कल बोन है, कपाल है, ये पाया जाता है, उसको हम कहते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर केवल एक ही उपसंघ आता है, ठीक है, एक ही सब फाइलम है। इसमें कितने थे, दो सब फाइलम थे, इसमें एक ही आता है और उसका नाम होता है वर्टिब्रेटा। वर्टिब्रेटा जिसमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है। देखें इन, इनमें ना कॉर्डेटा तो है, पृष्ठ रज्जु नोटोकॉर्ड तो पाया जाता है इनमें, नोटोकॉर्ड तो इनके अंदर होता है, लेकिन इनके अंदर रीढ़ की हड्डी नहीं है, यानी बैकबोन नहीं प्रेजेंट होती। तो ये नोटोकॉर्ड है, यानी हम बोल देते हैं कॉर्डेटा तो है लेकिन वर्टिब्रेटा नहीं है ये वाले सभी, यानी इनके अंदर कॉर्डेटा है और हम बोल देते हैं कशेरुकी, ठीक है। इनको एक और नाम बोला जाता है हिंदी के अंदर कशेरुकी, क्योंकि जो रीढ़ की हड्डी होती है ना, छोटी छोटी हड्डियों से मिलकर बनी है और उनको हम कहते हैं कशेरुक, और कशेरुक दंड रीढ़ की हड्डी को बोल देते हैं, इनको बोलते हैं वर्टिब्रा, और इनसे वर्टिब्रेटा नाम बना दिया हमने, ठीक है। इस वर्टिब्रा जो होता है, वर्टिब्रेटा जो उपसंघ है उसके अंदर दो प्रभाग आते हैं, दो डिवीजन आता है। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन बनता है सर डिवीजन तो पादपों में होता है, यहाँ पर क्या है तो हम एक ग्रुप बनाया गया है ऐसे ही डिवीजन, हम जब इसका वर्गीकरण करते हैं तो उसके अंदर हम ये नहीं लिखेंगे, ये दर्शाए नहीं जाते, लेकिन ये ग्रुप में आसानी हो जाए समझने में, इस वजह से अलग अलग ग्रुप बनाए गए हैं। तो जो प्रभाग है, डिवीज़न है, ठीक है, उसको हम क्या करते हैं, वर्टिब्रेटा को दो प्रभागों में बांटा गया है। कौन कौन सा हो गया, एक का नाम है एग्नेथा और दूसरे का नाम होता है नेथोस्टोमेटा। इसमें देखो एक नाम आपको सेम मिल रहा है, G N A T H A, G N A T H O, gnatho. देखिए इसमें जी बीच में आ गया तो पढ़ा जाएगा ग्नेथा हो जाएगा, इसमें जी पहले आ गया तो ये साइलेंट हो जाता है, नेथोस्टोमेटा पढ़ा जाएगा, जी साइलेंट हो गया इसके अंदर। तो एग्नेथा और नेथोस्टोमेटा, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि इनके अंदर जो जबड़े होते हैं, ठीक है, ये नहीं पाए जाते, जबड़े अनुपस्थित होते हैं, और नेथोस्टोमेटा में जबड़े पाए जाते हैं, जबड़े उपस्थित होते हैं। कंप्लीट है। तो देखो नेथो यानी जबड़े हो गए, स्टोमेटा यानी मुंह, मुंह के दोनों तरफ क्या है, जबड़े हैं, इनमें नहीं है, ए यानी एब्सेंट हो गया, नेथा का मतलब हो गया जबड़े। तो एग्नेथा के अंदर हमारे पास दो ही क्लास आती है जो मछलियों यानी समुद्री जीव की, मछलियाँ नहीं होती है, याद रखना है, समुद्री जीव है, मछलियों जैसे दिखने वाले होते हैं, उनका नाम होता है ओस्टेकोडर्मी, ओस्ट्रेकोडर्मी और साइक्लोस्टोमेटा। ओस्ट्रेकोडर्मी और साइक्लोस्टोमेटा ये क्या हो गए, एग्नेथा हो गए। नेक्स्ट हम स्टडी कर लेते हैं नेथोस्टोमेटा। नेथोस्टोमेटा कौन से होंगे, जिनके अंदर जबड़े पाए जाते हैं। इसको दो महावर्ग सुपर क्लास में डिवाइड किया गया है। सुपर क्लास कौन कौन सी हो गई, पहले का नाम हो गया पीसीज, मछलियों का ग्रुप होता है पीसीज, सत्य प्रकार की मछलियां इसमें आती है। और दूसरा होता है टेट्रापोडा। टेट्रापोडा, टेट्रा यानी चार और पोडा यानी पैर, लिम्ब, पाद हम इसको कहा था, जिसमें चतुष्पादी कह देते हैं, चार पैरों वाले जंतु इनको कहा जाता है टेट्रापोडा को, ठीक है। तो पीसीज में जितनी भी मछलियां हैं, सत्य प्रकार की मछलियां वो आ जाती है। इसके अंदर तीन वर्ग होते हैं, पीसीज में तीन वर्ग यानी तीन क्लास होती है और उनका नाम होता है प्लेकोडर्मी, प्लेको है ये ध्यान रखना है, प्लेकोडर्मी, कॉन्ड्रिक्थीज और ओस्टिक्थीज, ठीक है। कॉन्ड्रिक्थीज, ओस्टिक्थीज और प्लेकोडर्मी तीन वर्ग आते हैं पीसीज में। टेट्रापोडा में चार, टेट्रा यानी देखो चार हो गया, तो इसको ऐसे याद रख सकते हो, इसके अंदर चार वर्ग आएंगे, चार क्लास आती है। वो चार वर्ग चार क्लास कौन कौन सी हो गई हमारे पास? पहली हो गई एम्फीबिया, ठीक है, दूसरा है रेप्टिलिया, तीसरा है एवीज और चौथी है मेमेलिया। एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एवीज और मेमेलिया। तो ये थे हमारे पास कॉर्डेटा का वर्गीकरण। एक बार जल्दी से रिपीट कर लेते हैं। कॉर्डेटा को दो समूह में बांटा गया है, ठीक है, एक है एक्रेनिएटा और क्रेनिएटा। एक्रेनिएटा में जबड़े नहीं पाए, सॉरी जबड़े नहीं, कपाल, ठीक है, यानी स्कल कहते हैं, ये नहीं पाए जाते, ये अनुपस्थित होते हैं। लेकिन क्रेनिएटा में जो कपाल होता है, स्कल जो होता है, ये प्रेजेंट होता है, उपस्थित है। कंप्लीट है। एक्रेनिएटा को दो उपसंघों में सब फाइलम में डिवाइड किया गया है, ठीक है। सब फाइलम कौन कौन से हो गए? यूरोकॉर्डेटा हो गया और सेफेलोकॉर्डेटा हो गया। यूरोकॉर्डेटा और सेफेलोकॉर्डेटा। वैसे तो इसको देखो यूरो का मतलब होता है पूंछ, लेकिन अभी याद रखने की आवश्यकता नहीं है, मैं डिटेल से इसको पढ़ा दूंगा आपको। यूरोकॉर्डेटा के अंदर आ गया लार्वेशिया, एसिडिएसिया और थैलेशिया। सेफेलोकॉर्डेटा के अंदर आ गया हमारे पास एक ही वर्ग है लेप, लेप्टोकार्डी। कंप्लीट है। उसके बाद में हम स्टडी कर लेते हैं एक्रेनिएटा। एक्रेनिएटा को अंदर एक ही उपसंघ आता है जिसका नाम होता है वर्टिब्रेटा, यानी कशेरुकी, जिनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, ठीक है। अब इनको भी हम दो भागों में डिवाइड करते हैं जिसको हम कहते हैं प्रभाग या डिवीजन। वो किसके आधार पर है कि इनमें जबड़े पाए जाते हैं या नहीं पाए जाते। जबड़े नहीं पाए जा रहे तो बोल देंगे एग्नेथा, और जबड़े पाए जा रहे हैं तो बोल देंगे नेथोस्टोमेटा। नेथोस्टोमेटा। एग्नेथा है उसमें दो वर्ग आते हैं, दो क्लासेज आती हैं, ओस्ट्रेकोडर्मी और साइक्लोस्टोमेटा। ओस्ट्रेकोडर्मी और साइक्लोस्टोमेटा। और नेथोस्टोमेटा के अंदर महावर्ग, जिसमें इसमें तो देखो डायरेक्ट वर्ग आ रहे हैं, इसमें महावर्ग बना दिया गया है दो, कौन कौन सा? पीसीज और टेट्रापोडा। पीसीज और टेट्रापोडा। पीसीज के अंदर तीन वर्ग आते हैं, Placodermi, Chondrichthyes, Osteichthyes. Placodermi, Chondrichthyes, Osteichthyes. और जो टेट्रापोडा है उसमें चार वर्ग आते हैं, चार क्लासेज आती है, एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एवीज और मेमेलिया। सबसे ज़्यादा विकसित होते हैं ना वो टेट्रापोडा वाले ही होते हैं, एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एवीज और मेमेलिया। कंप्लीट है। यानी टेट्रापोडा वाले होते हैं जिनमें चार हाथ पैर को मिलाकर चार होते हैं, वो सब इसमें आ जाएंगे। तो ये हो गया हमारे पास कॉर्डेटा का वर्गीकरण। अगले वीडियो, इस वीडियो में हम इतना स्टडी करेंगे। आशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं।
अधिक से अधिक शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें। और अगले वीडियो में हम जानेंगे कि जो यूरोकॉर्डेटा है ये क्या होता है, तो अगला वीडियो देखना न भूलें। धन्यवाद।